हेलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल, मैं हूँ फरहत, आज मैं इन हनी बॉटल्स का मेक ओवर करके इसे रियूस करने वाली हूँ, अफकॉस हम ऐसे भी यूस कर सकते हैं, बट इड़संट लुक नाइस इन दे किचन, और हम इसको फिर खरीदते हैं, और हमें एक ग्लास का 2400-500 के आराउंड या इसे जादा भी मिलता है, तो क्यों ना हम इसको डियाइवाय करके डैकॉरेट करके यूस करें, तो चलिए देखते हैं, इसको कैसे बनाना है, इसके लिए सबसे पहले हम बॉटल को क्लीन करेंगे, गर्म पानी में 5-7 मिनट सोक करेंगे, इसके दो फा फिर आप फोक और स्क्रबर की मदद से इसको इसली निकाल लीजे और वाश कर लीजे, हो गयना एकदम क्रिस्टल क्लियर क्लीन बॉटल्स, अब हम इसे ग्लास क्लिरनर से भी एक बाश साफ कर लेंगे, ताकि जो भी थोड़ी बहुत कसर रह गई है, वो भी साफ कर लेंगे साफ हो जाएं इसका यूज किया है, पहले डिजाइन के लिए, सबसे पहले बॉटल को पेपर टेप से कवर कर दिया, ताकि पेंट इदर उदर ना जाए, जिस पोशन में मुझे पेंट चाहिए, उतने में ही पेंट हो, और देन एक स्पोंज की मदद से, मैंने डाब डाब करके, पिंक न के बाद बस टेप को निकाल देंगे, दूसरी डिजाइन में मैंने बॉटल में मारकर से हार्ड बना लिए, और देन उसे मरून कलर से फिल कर दिया, और देना बाद खिल को निकाल इसी तरीके से मैंने दूसरी बॉटल में भी कर लिया अब तीसरी बॉटल में मैंने सेम डिजाइन बनाया है बस मैंने कलर डिफरेंट कर दिया यहां मैंने ब्लैक कलर से हार्ट को फिल किया है इसमें मैंने सिंप्ली पुरे बॉटल में सर्कल बना दिया है और ब्लैक और मरून कलर का यूज कर के इसको फिल कर दिया आट्स एट अब क्याप को पेंट करेंगे यह एकदम यलो यलो डर्टी दिख रहा है तो मैंने क्या किया है सिंप्ली जिस कलर से मैंने बॉटल में डिजाइन किया है से इसी कलर से मैंने इनके कैप को पूरा फिल कर दिया इसी तरीके से मैंने सारी बॉटल के धकन को पेंट कर दिया यहां पे बहुत इंपॉर्टन चीज है कि यहां पे हमने नेल पेंट यूज किय बट करेंटली मुझे इन में सिक तीनों चीज अवेलेबल नहीं हुई तो मैंने या पे यूज करके नहीं दिखाया वाकि मैं यह स्क्रीन शॉट दिखा रही हूं यह मौच पॉच ग्लू है यह पेंट या फिर एक्रालिक कलर या फिर हम स्टीकर यूज करते हैं तो उसको सेक करके दिखा दूँगी कर दो दूँगी झाल